नमस्ते, कैसे हो सभी? शिशु वाटिका में बारह व्यवस्थाएँ हैं, उनमें से एक व्यवस्था है प्रयोग। जैसे कि प्रयोग फॉल्टिंग और सिंकिंग, जैसे कि डूबना और तैरना। इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं? फॉल्ट और सिंक। सिंक यानी डूबना, फॉल्ट यानी तैरना। जो वस्तुएँ डूबती है, जो भारी होगी वो डूब जाएगी, जो हल्की होगी वो तैर जाएगी, है ना। जैसे कि बॉल है, बोतल है, गुब्बारा है, ये सभी वस्तुएँ क्या है, तैरती है। और जैसे भारी वस्तु है, लोहा है, कील है, पत्थर है, ये सभी क्या होते हैं, सिंक। सिंक यानी डूबना और फॉल्ट यानी, फॉल्ट यानी क्या होता है, तैरना। जो हल्की वस्तु होगी वो ऊपर पानी में तैरती है और जो भारी वस्तु होती है वो पानी में डूब जाती है। तो ये भैया को बताना है, उसकी जानकारी देनी है। जैसे कि ये देखिए, ये चित्र है, इसमें क्या है, जैसे लूडो, लूडो खेलते हैं, ये क्या होता है, ये डूब जाता है पानी में। और ये चम्मच, चम्मच क्या है, ये पानी में डूब जाएगी क्योंकि ये भारी होती है, है ना। और ये है मोम कलर, मोम कलर होता है वो भी पानी में डूब जाता है क्योंकि वो भारी होता है, ठीक है ना। और ये है, हाँ, ये क्या है, ड्रॉप, ये भी पानी में डूब जाती है, है ना। और ये है पेंसिल, पेंसिल पानी में डूबती नहीं है, वो क्या है, ऊपर पानी में तैरती है क्योंकि ये लकड़ी की होती है, हल्की होती है। और सिक्का, सिक्का पानी में डूब जाता है क्योंकि वो भारी होता है। और ये बॉल, ये देखो, ये भी पानी में डूब जाती है क्योंकि जो दूसरी बॉल है भारी वाली, ये है सीटी, विसल, विसल पानी में तैरती है, तैरती है ना। और ये देखो, ये फ्रूटी का जो होता है ना कैपर, वो है, ये भी पानी में ऊपर तैरता है क्योंकि ये कागज़ का होता है। और बोतल, बोतल भी पानी में तैरेगी ना कि डूबेगी, ये भी हल्की होती है इसलिए पानी में तैरती है। समझ आया? ये भैया को बताना है कि कौन सी वस्तु तैरती है, कौन सी वस्तु डूबती है। अब देखो, जैसे सिंक, सिंक यानी सिंक और फ्लोट, सिंक यानी डूबना, फ्लोट यानी तैरना। जैसे कि यह है पिन, पिन जो ये पेपर पिन पिन होती है ना, वो ये पानी में डूब जाती है। हाँ, और बटन, बटन भी पानी में, अगर हम पानी में डालेंगे कुछ ग्लास में तो वो डूब जाएगा बटन, क्योंकि वो भारी होता है। पेपर, हम्म, ये पानी में, ये भी डूब जाता है। और ये है चम्मच। चम्मच है, ये है चम्मच कौन सी है? ये स्टील की चम्मच है, जिसे हम खाना खाते भी पानी में डूब जाती है। ठीक है, अब देखो फ्लॉट। फ्लॉट किसको कहते हैं? जो पानी में तैरता है, जैसे कि कॉटन। कॉटन पानी में तैरेगी क्योंकि ये हल्की है, है ना। और ये भी तैरता है। स्पंज, स्पंज होता है ना सॉफ्ट वाला स्पंज, ये भी पानी में तैरेगा। ये है स्टिक। स्टिक भी क्या है? लकड़ी, ये लकड़ी होती है ना स्टिक, ये भी पानी में क्या हल्की होती है इसलिए तैरती है। और ये है प्लास्टिक स्पून। प्लास्टिक स्पून भी पानी में तैरता है। तो इस भैया को बताना है कि कौन सी वस्तु तैरती है और कौन सी डूबती है, इससे बच्चे को ध्यान में रहेगा कौन सी वस्तु डूबेगी कौन सी तैरेगी।